Hello viewers, welcome to our channel Indian Franchise Solutions So, दोस्तो, आज जिस business opportunity के बारे में हम बात करने जा रहे हैं, आप उसे miss नहीं कर सकते हैं तो वीडियो के अंतर तक आप जरूर बनी रहिएगा ताकि आपको पूरी जांकारे मिल सकें और Indian Franchise Solutions YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले So, दोस्तो, हमारे जो पुराने viewers हैं, जो हमारे पुराने subscribers हैं, उन्होंने एक वीडियो जरूर देखा होगा Quick Autos Services के बारे में और हमारे पास जितनी inquiries आती हैं, वो भले email पे आएं, whatsapp पे आएं, general inquiries करते हैं लोग consultation के थ्रू उसमें तो सब लोग जो हैं, वो एक सवाल जरूर पूछते हैं, कि भाईया, Quick Autos Services की कितनी outlets हैं, और किस किस location पे हैं So, दोस्तो, इस वीडियो में जो है, मैं especially इस सवाल को जरूर cover करूँगा So, that आप लोगों का जो यह doubt है, यह जरूर clear हो जाए So, दोस्तो, आज का वीडियो especially उन वीवर्स के लिए है, जो हमारे पास इस सवाल के साथ आते हैं और कहीं न कहीं उन नए वीवर्स के लिए, उन नए सबस्क्राइबर्स के लिए भी है जो एक अच्छी business opportunity के तलाश में है, जिन्हें पता नहीं कि उन्हें कौन सा business जो है, वो choose करना चाहिए So, दोस्तो, करीब 6 महीने पहले हमने पहली बार Quick Auto Services को अपने channel पे cover किया था तब इनकी केवल 3 outlet थे पिछले 6 महीने में, Quick Auto Services ने अपने franchise expansion को अपने franchise network expansion पे जो है, काफी काम किया है और 2-wheeler service छेत्र में एक बड़ा नाम उभर कर सामने आया है दोस्तो, Quick Auto Services के अगर आज के date में presence की बात की जाए तो company ने अपने master franchises, अपने unit franchise को लेके लगबग 6 राजियों में 18 outlets जो है, वो open कर दिये है अब जैसा कि आप सब वीवर्स पूछते हैं कि Quick Auto Services के जो outlets हैं, वो किन-किन locations पे हैं तो दोस्तो, इसको समझने के लिए, हम सीधे जो है, अब इंडिया के map पे चलते हैं कहां कहां पे Quick Auto Services ने अपनी छाप छोड़ी है, उसको समझते हैं तो दोस्तो, Quick Auto Services के outlets जो हैं, वो आपका फरीदाबाद, लुधियाना, ठाने, मुंबई, नवी मुंबई, विरार, हत्रस, पूने, गोवा, जबरपूर जैसे locations में है तो अब देखा जाए, तो North से लेकर South और East से लेकर West India तक में इनकी franchises हैं और बहुत सारे ऐसे outlets हैं, जो आने वाले एक से दो महीने में जो है, वो open होने वाले हैं तो दोस्तों, जैसा आप इन वीडियो में देख सकते हो, यह सारे के सारे जो outlets आपको दिख रहे हैं यह इनी में से किसी outlet का आपका opening का, जब ceremony होती है, opening ceremony होती है, यह उसी के वीडियो है तो यह सारे आपके reference के लिए हैं, सुधर आपको पता चल सके कि कुई court of services का presence कहा कहा पे है, कैसा उनका infrastructure है, यह सारे चीजें जो हैं आपके knowledge के लिए मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ अब हम आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में बात करते हैं, कि जो नए वीवर्स हैं, जिन्होंने अभी तक कुई court of services franchise के बारे में नहीं सुना, या क्या business concept है, उनको यह नहीं पता है, तो बड़े ही कम शब्दों में, बड़े ही सरल शब्दों में, उनको मैं थोड़ा सा explain क करना चाहूंगा, तो दोस्तो, click auto services जो है, वो two wheeler multi brand service franchise offer करता है, यानि किसी भी brand का two wheeler हो, वो वहाँ पर service किया जाता है, अब इसमें जो है, आपके motorcycles भी हो सकते हैं, आपके scooters भी हो सकते हैं, और अब तो आपके electric, जो scooters या electric bikes आ रही हैं, वो भी इसमें service की जाती हैं, सो दोस्तो, चलिए अब आवे बढ़तों समझते हैं कि आपको two wheeler service franchise business ही क्यों करना चाहिए, दोस्तो, आज की rate में बड़े से बड़ा जो new bike dealership जो है, वो पैसे नहीं बना रहा है, वो अपना business जो है, वो कही ना कही घाटे में, या ना तो no gain, no loss जैसे mode में चला रहा है, इ देखे दोस्तो, इतने सारे inventories को जब आप एक जगा पे hold करते हो, तो उसका देख रेख में, उसके साफ सफाई में भी जो है, आपको बहुत खर्च करना होता है, दूसरा आप मान के चलिए कि high marketing cost, जब इतनी सारी inventory आपके पास पढ़ी रहती है, तो बहुत सारा पैसा जो ह आपके रखता है, और ऐसे में उसका पैसा ब्लॉक हो जाता है, तो उसको liquidate करने के लिए जो है, जितनी अच्छी marketing हो सके, जितने अच्छे offers दे सके, वो अपने end से try करता है, और ऐसे में जो है, अगे इसका pressure भी जो है, वो अगे dealer को ही आता है, और कहीं ना कहीं, उसके जो overall margins होते हैं, उसके इसका impact देखने को मिलता है, तीसरा दोस्तों मैं कहूंगा कि lower margins, तो आज की date में अगर किसी भी वो आपका bike का showroom हो, आपका electric bike का भी showroom है, तो उसके 10-12% से जादा का margin नहीं रहता, तो जब आपका maintenance cost बढ़ता है, जब आपका marketing cost बढ़ता है, तो ऐसे में आपकी जो profitability है, वो anyways 10-12% की है, वो और जो है थोड़ा सफर करती है, वो और under pressure में आ जाती है, अब दोस्तों इसके पीछे अगर एक और reason मैं कहीं ना कहीं देखूं, तो high investment, तो जितना आप इसमें invest करते हो, उतना जारा आपको इसमें return नहीं आता, और कहीं ना कहीं इसमें कोई recurring income नहीं है, तो जैसे मान दीजे कि अगर आप एक बाइक बेचते हो, तो जो एक recurring model बचता है, dealership के बाद वो again service का बचता है, उसमें से 95% लोग जो हैं वो again bike dealership पे नहीं आते, service के लिए, जब तक उनके पास free services available रहती हैं, तब तक वो आते हैं और उसके बाद नहीं आ तो ऐसे में जो आपका multi brand, two wheeler service franchise जैसे concept हैं, वो बड़े ही अच्छे चल रहे हैं, और आप किसी भी pin code में आज की rate में compare कर लीजे, तो लाखो लाखो bikes रहे हैं, आपको एक एक pin code पे मिलती हैं और वहां पे service की बहुत बड़ी demand है, तो दोस्तों चलिए अब आगे अगे franchise अगर आप स्टार्ट करते हो, तो इसमें आपको क्या benefits मिलते हैं, तो देखे दोस्तों, जैसा इनके नाम में ही है multi brand service franchise, तो यहां पे आप किसी भी brand का two wheeler service कर सकते हो, आपके employees के पास, वो relevant experience रहता है, training रहती है, उनको skill रहता है कि वो उसकी servicing या repair कर सकें, तो यह एक बह बढ़ा plus है, दूसरा होता है आपका recurring income, तो service जो है वो आपका recurring income concept या model आप कह सकते हो, क्योंकि एक customer जो है, वो साल में दो से तीन बार service जरूर कराता है, और उसको बार बार service कराना ही है, तो यदि अगर आप उसे अच्छी service provide करते हो, तो customer आपके पास बना रहता है, और आ long run में जो है, उससे काफी अच्छे पैसे बनाते हो, अब एक और चीज़ दोस्तों, यहाँ पे जो आपकी profitability को boost करता है, वो है आपका spare parts पे जो आप income बनाते हो, तो देखिए दोस्तों, अगर customer आपके पास आता है, तो कुछ ना कुछ spare parts जो है, वो जरूर वहाँ पे लगत है, तो ऐसे में, आप spare parts पे भी जो है, वो काफी अच्छे पैसे बनाते हो, अब दोस्तों, quick order services के साथ, जो आपको एक और advantage रहता है, कि आप जो है, customers को service के साथ, जो है, वो insurance पे provide कर सकते हो, तो insurance पे दोस्तों, जितने भी two wheelers होते हैं, सबको insurance चाहिए होता है, तो service के साथ जो है, आप insurance भी दे सकते हो, insurance पे जो है, आप 20% तक का margin सीधे सीधे कमा सकते हो, उसके अलावा दोस्तों, quick order services, जो है, वो different packages, जो है, वो customers के लिए देता है, example के तो आप पे बताऊं, जो जो साथ का annual maintenance package, तो annual maintenance package, जो है, वो customers के लिए सस्ता पढ़ता है, और customer जो है, आपके पास, जो है, वो long run में बना रहता है, तो ये कुछ एक ऐसी चीजें है, जो quick order services को बाकी जो franchises है, या जो बाकी जो two-wheeler service centers है, उनसे अलग बनाता है, और customer को यहाँ पे retain करने में, बहुत सारे efforts डालता है, सो चलिए दोस्तों, अब जो है, हम थोड़ा सा investment और area criteria भी जो है, यहाँ पे explain करते हैं, सो हो सकता है, हमारे कुछ ऐसे वीवोस होंगे, जो पहली बार quick order service franchise को देख रहे होंगे, सो देखिए दोस्तों, quick order जो है, वो two concepts में franchise देता है, एक है आपका unit franchise, और दूसरा है आपका master franchise, तो unit franchise में जो है, आपको लगबग 7 लाग रुपय का investment और लगबग 400 square feet का area चाहिए होता है, अब unit franchise में जो है, आपको पंदर लाग रुपय का investment और लगबग 700 square feet का area चाहिए होता है, अब unit franchise में जो है, आप अपने जो outlet है, उसके मालिक होते है, उसके देखरे का आपको करनी होती है, वहीं master franchise जो है, आपका एक city में एक ही होता है, तो master franchise के अंडर जो है, वो multiple unit franchises open हो सकती है, और unit franchises जो है, वो सारे के सारी आपको master franchises को report करती है, और master franchises जो है, वो आपका company है, head office को report करती है, तो देखिए दोस्तों, अगर आप QCOTO services की franchise लेना चाहते हो, तो आपको 10% amount है, as a booking amount देना होता है, उसके बार जो है, आप अपना area सेलेक कर सकते हो, company भी आपको उसमें guide करती है, कि कौन से area में आपको अपना store खोलना चाहिए, वहीं अगर rent की बात करें, तो rent जो है, आप लगभग 20,000 से लेके 25,000 रुपए के उपर नहीं लेजिए, उसके उपर अगर आप लेते हैं, तो कहीं ना कहीं वो आपकरी रिस्की हो सकता है, अब जो है, दोस्तो एक और concern जो franchise owners का रहता है, क्या है, वो employees कहां से लेके आएंगे, तो दोस्तो इसके बारे में आपको कोई फिकर करने की जरूरत नहीं है, company जो है, वो HR consultancies के थ्रून का tie-up रहता है, और वहाँ पे जो है, वो आपको जो भी relevant experience का, employee आपके business के लिए चाहिए, वो hire करके देते हैं, तो वो खुदी जो है, वो interviews conduct करेंगी, खुदी जो है, वो employees hire करके आपके outlet के लिए देते हैं, अब दोस्तो कुछ concerns रहते हैं, कि अब store को कैसे setup होगा, जब भी आपका franchise application forward होता है, जब भी आपका amount of page, ऐसे से steps में करते जाते हो, तो वैसे वैसे जो है, company आपका store का setup करना शुरू कर देती है, तो इसमें आपका equipment का setup भी involved रहेगा, बाकि as a franchise owner आपको basic setup जैसे कि आपका electrical connection हो गया, आपका water connection हो गया, ये आपको गरा के देना होता है, अब इसमें आपको दो cost आपके involved नहीं रहते हैं, एक है आपका store के partitions होते हैं, जैसे कि आपका washing area का partition मान लीजे, फिर आपका lounge space होता है, उसका partition मान लीजे, accountant जहां बैठत उसका partition मान लीजे, जहां पर आप spare parts store करते हो, उसका partition मान लीजे, तो store का layout आप देख सकते हो, इसके हिसाब से आपको partitions बनवाने होते हैं, तो इसका एक खर्चा आपका अलग से रहता है, इसके अलावा, जो spare parts आप store करते हो, तो company आपको ये बता देती है, कि आपको क्या क spare parts रखने चाहिए, जो regular spare parts होते हैं, company आपको वही recommend करती है, अपने आपर रखने के लिए, तो वो जो है, आप रख सकते हो, उसके लिए जो भी आपको cost पड़ता है, वो आपको bear करना पड़ता है, अब जो है, दोस्तो, कुछ ऐसे spare parts होते हैं, हो सकता है, कि वो at a sudden customer आजा और उसके demand हो, तो इसके बारे में भी आपको चिंता करने की कोई जरुवत नहीं है, company का pan India level पे, जो है, original equipment manufacturers के साथ, जो tie-up रहता है, तो ऐसे में, आपको जो है, केवल उनको बताना है, कि आपको इस spare parts की जरुवत है, और वो जो है, आपके outlet पे आके उसको deliver करके जाते हैं So, दोस्तो, आई हो, quick auto services franchise के बारे में आपको जानकारे मिल गई होगी, और मैंने पहले भी कुछ videos जरूर डाले है, quick auto services franchise के ओपर, तो video description में मैं वो links भी डाल दूँगा, आप चाहें, तो उन videos को भी देख सकते हैं, मैंने इनके unit franchise को cover किया हुआ, especially मैंने इनके master franchise को भी cover किय हुआ है, तो आप वो videos भी देख सकते हैं, इसके अलावा अगर आपको कोई doubt हो, तो आप please comment जरूर कीजेगा, video description में एक franchise application link है, तो यदि आप click auto services की franchise लेके एक अच्छा business start करना चाहते हो, तो आप आज ही जा के उस form को fill कर सकते हो, तो दोस्तो चलिए अभी के लिए फिर किसी और company की franchise के बारे में बात करेंगे, thank you